हाय, I'm Avani Arya और आप देख रहे हैं Nation Next. इंडियन पॉलिटिक्स और सोशलिस्ट क्लास की आवाज सड़क से लेकर संसद तक बुलंद करने वाले JDU के फॉर्मर नेता और फॉर्मर मिनिस्टर Sharad Yadav नहीं रहे। गुरुवार 12 जनवरी को उनका निधन हो गया। Sharad Yadav का जन्म भले ही मध्य प्रदेश में हुआ था, लेकिन उन्होंने मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और फिर बिहार में अपना पॉलिटिकल दबदबा दिखाया और इंडियन पॉलिटिक्स में अपनी एक अलग जगह बनाई। यादव काफी टैलेंटेड थे और उनका भाषण सुनने के लिए भी दूर दूर से लोग आते थे। मध्य प्रदेश के ही कॉलेज से उन्होंने बीई की डिग्री ली थी। शरद कॉलेज के दिनों से ही पॉलिटिक्स से काफी इंप्रेस थे और उन्होंने न सिर्फ कॉलेज में स्टूडेंट यूनियन का इलेक्शन लड़ा, बल्कि जबलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज के स्टूडेंट यूनियन प्रेसिडेंट भी चुने गए। वो एक स्किलफुल स्पीकर भी थे। उन्होंने अपनी डिग्री गोल्ड मेडल के साथ पूरी की थी। जब Sharad Yadav स्टूडेंट पॉलिटिक्स में बिजी थे, तब देश में लोकनायक जयप्रकाश नारायण के डेमोक्रेसी इशू और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के सोशलिस्ट रेवोल्यूशन की आंधी चल रही थी। Sharad Yadav भी इन दोनों नेताओं से काफी इंप्रेस हुए। डॉक्टर लोहिया के सोशलिस्ट थिंकिंग से इंस्पायर होकर शरद ने अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत की। Sharad Yadav यूथ लीडर के तौर पर कई मूवमेंट्स में शामिल हुए और Emergency के समय मीसा के तहत जेल भी गए। Sharad Yadav के पॉलिटिकल करियर की शुरुआत 1971 से हुई। वो टोटल सात बार लोकसभा MP रहे, जबकि तीन बार राज्यसभा मेंबर चुने गए। वो 27 साल की उम्र में पहली बार 1974 में मध्य प्रदेश की जबलपुर लोकसभा सीट से MP चुने गए थे। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और उत्तर प्रदेश की बदायूं लोकसभा सीट और बाद में बिहार की मधेपुरा लोकसभा सीट से भी MP चुने गए। Sharad Yadav ने अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत HD Deve Gowda, Gurudas Dasgupta, Mulayam Singh Yadav और Lalu Prasad Yadav के साथ की थी। जबलपुर इलेक्शन में एपिक विन के बाद उन्हें देश में Emergency देखनी पड़ी। इस बीच Sharad Yadav की पॉपुलैरिटी का ग्राफ भी बढ़ता रहा। हिंदी बेल्ट में Sharad Yadav की पॉपुलैरिटी काफी बढ़ने लगी थी। Sharad Yadav ने 1999 में देश के सिविल एविएशन मिनिस्टर बने, फिर 2001 में उन्हें यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ लेबर में कैबिनेट मिनिस्टर बनाया गया। वेस्ट बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने जब ऑपोजिशन के नेताओं को इकट्ठा किया, तब भी Sharad Yadav ने मौजूदा सरकार के खिलाफ जमकर भाषण दिया था। कुछ साल पहले नागपुर के कस्तूरचंद पार्क में भी Sharad Yadav का एक कार्यक्रम हुआ था, जिसमें उन्हें सुनने के लिए दूर दूर से लोग आए थे और उन्होंने देश के मौजूदा हालात पर स्पीच दी थी। इस वीडियो के प्रोड्यूसर हैं विक्रांत शांडिल्या, स्क्रिप्ट लिखी है शमानंद तायडे ने और कैमरा के पीछे है नितिन मानकर।
Nation Next, news hub for new India.